देश में लोकसभा का चुनाव हो रहा है। इसी बीच गुरुग्राम के बीजेपी एनआरआई सेल की तरफ से एक अहम बैठक की गई, जिसमें एनआरआई सेल के सभी लोग शामिल हुए। इस एनआरआई सेल बीजेपी हरियाणा के द्वारा उद्घोष यात्रा 400 पार कार्यक्रम किया गया, जिसमें एनआरआई सेल के कार्यकर्ता फ्रांस से जोगिंदर गेरा भी मौजूद रहे। आपको बता दें कि विदेश में रहकर भी जोगिंदर गेरा भारतीय जनता पार्टी की नीतियों के बारे में लोगों को जागरूक करते हैं और समय-समय पर भारत आकर सभी लोगों से मुलाकात कर भारतीय जनता पार्टी की योजनाओं के बारे में लोगों के साथ विचार विमर्श करते हैं।
लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियाँ मैदान में उतर चुकी है और अपने प्रत्याशियों को सभी ने मैदान में उतार दिया है। अगर हम बात करें लोकसभा चुनावों की तो सभी एक्टिव मोड में दिखाई दे रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी की अगर हम बात करें वो भी कहीं ना कहीं एक्टिव मोड पर मैदान में कार्यकर्ताओं के साथ उतर चुकी है। आज हमारे साथ एनआरआई टीम के भारतीय जनता पार्टी के प्रचारक जोगिंदर कुमार गैरा जी मौजूद हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे। जिस तरीके से एनआरआई टीम की एक बैठक आयोजित की गई है उसमें प्रदेश जो प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं संदीप देसवाल जी, उन्होंने सभी एनआरआई टीम के कार्यकर्ताओं के साथ एक बैठक की है। उस बैठक में क्या कुछ निर्णय लिए गए हैं, क्या किस तरीके से लोकसभा चुनाव में वो कैंडिडेट के साथ प्रचार करेंगे, वो सभी बातों के साथ आज हम जोगिंदर कुमार गैरा जी से बातचीत करेंगे। गैरा जी, एक बैठक आयोजित की गई थी एनआरआई टीम सेल की, तो उस बैठक में क्या कुछ विचार विमर्श किया गया उसके बारे में बताइए।
देखिए, ये कॉन्फ्रेंस जो आ, का आयोजन करा गया गया था गुड़गांव में, उसमें मैंने हमारा मेन फोकस था जो हमने जो रैली ऑर्गेनाइज करने को अभी अभी इलेक्शन चालू है उसके बारे में था, और हमारे जो संगठन जो है एनआरएसएल के बारे में हमारा इंटरनल जो जिस हर डिस्ट्रिक्ट वाइज उसको डिवाइड करके हर बंदे को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई, और ताकि ये इसको इसका जो असर हो, इसका जो जिस पर्पस के लिए बीजेपी के सपोर्ट के लिए और बीजेपी के का जो काम किया गया उसके लिए हम लोगों को बता सकें, और जो फ्यूचर में जो हमारी प्लान्स हैं और इसमें सब कुछ उसके बारे में लोगों को बता सकें। और हमारा उद्देश्य ये है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग वोट वोट के लिए जाएं और बीजेपी को, कमल को का बटन दबाएं।
जोगिंदर जी, जिस तरीके से एनआरआई हैं और फॉरेनर्स हैं, जैसे आप भी भारत से प्यार करते हैं, आप पहले यहीं पे रहते थे इंडिया में, अब आप फ्रांस में रहते हैं, लेकिन आपके मन में भी होता होगा कि आपको इंडिया में जाके वोटिंग करनी चाहिए, उसको लेकर किस तरीके से सरकार से आपने बातचीत की है? क्योंकि सभी को अपने भारत से प्यार रहता है, बेशक हम बाहर चले जाएं, फॉरेन कंट्री में रहें, लेकिन इंडिया से एक लगाव अलग ही रहता है भारत से। तो किस तरीके से आपने कभी सरकार से बातचीत की, आपकी टीम एनआरआई सेल ने कभी बातचीत की कि आप लोगों को यहाँ पर वोट डालने का अधिकार हो, वोट करनी चाहिए, किस तरीके से बात?
देखिए, जो भारत के साथ जो हमारा अटैचमेंट है इमोशनल तो है ही है, लेकिन जो भारत जो है कहते हैं अभी दस साल में तीसरी पावर हो जाएगा, इकोनॉमिक पावर हो जाएगा, इसमें हमारा इमोशनल तो है, हमारा बिजनेस इंटरेस्ट भी है, इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी है। जो हम जो लोग यहाँ पे आएंगे वो पैसे भी कमाएंगे और भारत भी हर हर आदमी को उससे लाभ होगा। तो इसलिए जो हम हम जो भारत में जो इन्वेस्टमेंट जो होगी वो हम कोई वो किसी से मांग नहीं रहे हैं कि हमें कुछ दें। हम कहते हैं आप आएँ, बिजनेस करें, कमाएं और विन विन सिचुएशन दोनों के लिए हो। ये हमारा जो है ये अपना लोगों को मैसेज है करने के लिए। और दूसरी बात जो आप कर रहे हैं कि अभी अपना वोटिंग राइट के लिए, तो ये तो हमारा काफ़ी लॉन्ग टाइम से हमारा डिमांड चल रही है। तो अभी हम अब हमें जो ओसीआई कार्ड दिया जाता है, जो भारतीय मूल के जो लोग हैं, हम लोग अपने बिजनेस की वजह से, ट्रैवलिंग की वजह से, जो इसलिए ताकि हमारी लोकल वहाँ पे जहाँ पे हमारा देश है, वहाँ पे जहाँ पे हम रहते हैं, कंट्री ऑफ अडॉप्शन, तो वहाँ पे हमारी कुछ से हो, क्योंकि वोटिंग राइट नहीं होगा वहाँ पे तो हमें कौ, कौन पूछेगा वहाँ पे। देखो ये तो डेमोक्रेसी में वोटिंग तो सबसे बड़ी चीज़ होती है, तो इसलिए हम उधर की नागरिकता ले ले लेते हैं, लेकिन दिमाग दिल से तो हम हिंदुस्तानी रहेंगे, हम उससे तो चेंज कर नहीं सकता कोई। और ये बहुत पुरानी हमारी डिमांड है। और ये जो ओसीआई कार्ड हुआ, हुआ है, ये ये उसी उसी की एक एक एक, एक मतलब है कि कड़ी है। और इसके बाद नेक्स्ट स्टेप तो यही होने वाला है कि करना पड़ेगा, क्योंकि ये सिर्फ ये, ये हमारी डिमांड ही नहीं, ये काफ़ी काफ़ी लोग जैसे जापान वाले हैं, अमेरिका वाले हैं, फ्रांस वाले हैं, कई कई मुल्कों का है, उसमें मल्टीपल जो है आपके नेशनलिटीज़ आप ले सकते हैं, उसमें किसी को कोई इतराज़ नहीं। और यहाँ भारत इस पर आएगा। हमारी कुछ प्रॉब्लम्स हैं क्योंकि पार्टीशन थी, उसके बाद वो क्योंकि जो पार्टीशन से पहले जो लोग थे वो भी Indian थे, जैसे जो अब पाकिस्तानी है, बंगाली है, बांग्लादेशी हैं, तो इसलिए वो कुछ टेक्निकल इशू है, क्योंकि सबके सबके सबको राइट मिल जाएगा, तो उसकी कुछ चल रही है अभी। तो हम हमें पूरी उम्मीद है कि हमारी कोशिशें और सब कि इसमें सबको फ़ायदा है, भारत को भी फ़ायदा है, हमें भी फ़ायदा है, तो हो जाएगा, लेकिन अभी तक हुआ नहीं है।
जोगिंदर जी, जिस तरीके से एनआरआई टीम है, आपकी सेल बनाई गई है, आप भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़े भी हुए हैं, काफ़ी पुराने आप रहे हैं भारतीय जनता पार्टी में, लेकिन अगर हम अभी लोकसभा की बात करें तो कैसा माहौल जो है आपको देखने को मिला, क्योंकि आप भी फ्रांस से स्पेशल आए हुए हैं यहाँ पर प्रचार करने के लिए, तो आप जनता के बीच में जा रहे हो तो जनता के रुझान किस तरीके से देखने को मिल रहे हैं?
देखिए ऐसा है कि हम जो जो मैं मैं फ्रांस से आया हूँ, तो हमारे जो अध्यक्ष हैं श्री अविनाश मिश्रा जी, उन्होंने एक टीम बनाई जो कि अलग अलग इलाकों में जाके, अलग जो भी हमारा ओरिजिन का इलाका है, वो मेरे अंडर उन्होंने पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ दिया है, जिस जो कि हमारे ट्राई सिटी का है। इसी के सारी हम यहीं पे हमारी पैदाइश है, यहीं पे हमने सारा टाइम बिताया। तो उस उसके हम आए हैं इधर कंपेन करने के लिए फॉर बीजेपी। और जो मैंने जितनी अभी मेरे को अभी एक हफ्ता हुआ है तो मैंने देखा है काफ़ी पॉजिटिव है। और अपनी तरफ से जब भी लोगों से बात करते हैं तो लोग बीजेपी की प्रशंसा ही करते हैं। बाकी छोटी मोटी वो कहते हैं अपनी अनएम्प्लॉयमेंट और ये वो, तो देखिए वो तो हर हर जीरो परसेंट तो हमारे यूरोप में आप अगर जाएँ तो वहाँ पे हमारी अनएम्प्लॉयमेंट जो है पाँच सात परसेंट है, जो कि India में भी तकरीबन इतनी है। तो आजकल तो लोग सरकारी नौकरियां ढूंढते ही नहीं हैं, अब प्राइवेट सेक्टर इतना डेवलप हो गया है और जो टैलेंट वाले लोग हैं, जो काम करने वाले लोग हैं, तो वो ही वो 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 तो प्राइवेट सेक्टर ढूंढते हैं, चाहे उनको सरकारी नौकरी मिले चाहे नहीं मिले। और सरकारी सेक्टर भी काफ़ी बड़ा है, आप इस इंफ्रास्ट्रक्चर देखें, स्कूल्स देखें, कॉलेजेस देखें, और लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन में देखें India में तो पिछले जो राज्यों में होता था, पहले होता था, उससे तो बहुत ही बड़े आप मतलब इसे हम हम नहीं कह रहे हैं बीजेपी वाले और किसी भी जो आपकी जो संस्थाएं हैं जो इंडिपेंडेंटली जज करती हैं, जो ग्रेड करती हैं, उसमें भी देखिए सबके यही कहना है कि India में काफ़ी तरक्की हुई हर हर लिहाज में।
जोगिंद्र जी, जिस तरीके से 500 वर्ष का वनवास पूरा होकर श्री राम लला जी जनवरी में अपने महल में विराजमान हुए हैं, क्या उसका भी कोई इफेक्ट है? जिस तरीके वोटिंग के लिए अगर हम बात करें तो जनता के बीच आप जा रहे हैं तो आपने देखा होगा कि उसका भी कोई इम्पैक्ट पड़ा होगा, राम मंदिर बना है, इतना भव्य मंदिर बनकर तैयार हुआ है।
देखिए, ये जो राम मंदिर बना, हमारी उधर भी पेरिस में हमने बहुत बड़ी कार रैली निकाली और जो वो पेरिस के आईफिल टावर में जो सबसे बड़ी प्रतीक है पेरिस का, वहाँ पे हमने बहुत बड़ा शो किया वहाँ पे और सब लोग कम से कम वहाँ पे उस दिन दो तीन हज़ार लोग वहाँ पे होंगे जो इकट्ठे हुए, हर तरह के खूब हमने अपना मनाया, उसको डांस डूंस किया, प्रसाद बांटा और पूजा करी। मतलब मतलब लोग इतने उत्साहित थे जो हमें, जो हम खुद ऑर्गेनाइजर थे, हमें भी इतनी उम्मीद नहीं थी कि इतने लोग आ जाएंगे। सो इट मैं तो ये तो बात रही उधर की, और इसके बाद इसका असर तो होता ही है और ये बहुत बड़ा काम है। देखिए ना, India India को आज़ाद हुए पचहत्तर साल हो गए और ये डिमांड ही थी लोगों की सबकी और ये किस्म का सपना था जो पूरा हो गया, सपना था जो पूरा हो गया। और मेरे को उम्मीद है जो लोग इस चीज़ को रियलाइज़ करेंगे कि इस सिर्फ राम मंदिर का ही इशू नहीं है, आर्टिकल थ्री थ्री सेवेंटी की था और भी कितने कितने बड़े बड़े कॉम्प्लिकेटेड इशू, वो जो तीन तलाक वाला था और कई इश्यूज ऐसे हैं जो कि भारतीय जनता पार्टी हम मोदी जी की लीडरशिप के अंडर ये कर पाई है।
तीन तलाक भी थी।
तो उसका ज़रूर हमें कोई ना पुरस्कार मिलना चाहिए वोट के रूप में।
तो आपने कहा कि मोदी जी को अवार्ड के मिलना चाहिए। हरियाणा की अगर हम बात करें, भारत की बात करें तो भारत में तो मोदी प्रसिद्ध है। एनआरआई हम अगर फ्रांस की बात करें, अमेरिका की बात करें, बाहरले देशों में मोदी जी का क्या इम्पैक्ट देखने को मिलता है जनता के बीच में? वहाँ की जनता में के बीच में आप रहते हैं तो वहाँ के लोगों की क्या राय रहती है मोदी जी के प्रति?
देखिए, मोदी जी के प्रति तो जितना उत्साह मेरे ख्याल बाहर है शायद यहाँ पे नहीं होगा। जब आते हैं लोग तो भीड़ लगती है उधर मोदी जी के दर्शन करने के लिए और फोटो तो बहुत बड़ी बात है।
कई बार मोदी जी आते हैं, आपकी भी फ़ोटो मोदी जी के साथ काफ़ी वायरल हुई है, आपने भी वहाँ पे उनका वेलकम किया है, काफ़ी बार आप भी देखे गए हैं साथ में, तो किस तरीके का महसूस होता है अपने India से कोई जाए बाहर और वो भी देश का प्राइम मिनिस्टर, तो कैसा महसूस होता है?
देखिए, जब मोदी जी का मैं आपको पर्सनल बता रहा हूँ, जब मोदी जी जब आते हैं, जब आप उनके साथ जो आई कांटेक्ट जो होता है, बॉडी में इतनी एनर्जी आ जाती है, इतनी मोटिवेशन होती है कि आदमी कहते हैं पता नहीं ये, ये मैं तो मोदी जी को एक अवतार समझता हूँ जो हमारे लिए, जो स्वामी विवेकानंद के बाद उनका अवतार हुआ है, जो कि हमारे हमारे हिंदुस्तान के लिए नहीं, मोदी जी की जो विजन जो है ये सिर्फ अपने लिए नहीं, अपने प्रदेश के लिए नहीं, अपने देश के लिए, सारी विश्व के लिए जो है इनकी विजन है। और इसलिए सारी दुनिया में इनको लाइक किया जाता है, बड़े बड़े लीडर इनसे मिलते हैं, आपस में मीटिंग करते हैं और सोचते हैं भी कैसे विश्व में शांति पैदा की जाए, लोगों को।
गरीबी हटाई जाए और इस मुद्दों के ऊपर ये बहुत बड़ा काम हो रहा है और जितनी भी कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उसको दूर रह के तभी तो हम प्रोग्रेस कर सकते हैं ना। ये मोदी जी का मैसेज है और इसको सबने बड़ी अच्छी तरह से एक्सेप्ट किया है और वो वो मोदी जी की बाहर तो बहुत ज़्यादा इज्जत है और लोग तरसते हैं भाई मोदी जी आए तो हम एक झलक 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 ही उनकी मिल जाए तो वो अपने आप को बहुत समझते हैं कि भाई हमारे अच्छी किस्मत है कि हमने कम से कम लोग मोदी जी को देख तो लिया।
एनआरआई सेल टीम की अगर हम बात करें तो किस तरीके से जो ये यात्रा, उद्घोष यात्रा 400 पार की निकालने जा रहे हैं, तो ये कहाँ से शुरू होगी, क्या हर डिस्ट्रिक्ट में होगी? सभी इसमें एनआरआई टीम सेल के ही कार्यकर्ता मौजूद रहेंगे या भारतीय जनता पार्टी के और भी कार्यकर्ता, पन्ना प्रमुख, ये जो होते हैं, जिला अध्यक्ष होते हैं, ये सारे ये भी मौजूद रहेंगे?
देखिए, हमारा तो ये परिवार है जो ये भारतीय जनता पार्टी का परिवार है, एन आर I cell हो, चाहे विश्व हिंदू परिषद हो, चाहे आर एस एस हो, ये सब हमारा एक ही परिवार है। और हर आदमी बड़ी हमारे आपस में हम हम लोग तकरीबन सब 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 उसमें संगठनों में रहते हैं आपस में। हमारा आपस में मतलब विचार विमर्श होता है, उसमें हम आपस में इकट्ठे मिलकर काम करते हैं। इसका जो जो इसका जो शुरुआत तो एन आर एस एल की तरफ जो पार्ट है, मतलब बीजेपी बीजेपी का, मतलब आप इसको सेपरेट नहीं कर सकते, बीजेपी समझिए आप जो मर्जी समझिए। तो ये इसमें जो जितने भी लोग जो बाहर के लोग हैं इकट्ठे मिलके इस मिलाव कर रहे हैं और बाकी सबका सहयोग रहेगा।
तो जनता से क्या अपील करना चाहेंगे, जिस तरीके से लोकसभा के चुनाव हैं, मोदी जी को तीसरी बार फिर से लाना है?
जनता से तो हमारा यही है संदेश कि सिर्फ आप मोदी जी को वोट इसलिए देना है जो इन्होंने काम किया है और जो ये काम करना चाहते हैं, इसके लिए आपके सबका भलाई है और विश्व की भलाई है इसके अंदर। तो इसके लिए आप मोदी जी को वोट दीजिए, एक बार और दीजिए और आप देखेंगे जो थर्ड टर्म होगी उसमें मोदी जी और आगे बढ़ के आएंगे और और भी आपकी बहुत बहुत बेहतरी होगी।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ जोगिंदर कुमार गैरा जी, जो भारतीय जनता पार्टी के एनआरआई टीम सेल के प्रचारक हैं, जो इंडिया में ही नहीं, भारत में ही नहीं, बल्कि दूर दूसरे देशों में, विदेशों में जाकर जो है भारतीय जनता पार्टी का प्रचार करते हैं। और उनका यही कहना है कि भारतीय जनता पार्टी के विचारों से लोगों को जुड़ना चाहिए और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तीसरी बार जिताकर लाना चाहिए। दिव्या राणा, raftaar media, पंचकुला।